Hey everyone, welcome back to my channel. So in this video we are going to discuss the breakout stocks for the next week. इस वीडियो में हम उनके एंट्री प्राइस, स्टॉप लॉस और टारगेट के साथ कंप्लीट एनालिसिस करके समझेंगे। तो आज का हमारा जो सबसे पहला स्टॉक है वो है रिको ऑटो। तो यहाँ पर ये स्टॉक मैंने इसलिए चूज़ किया है क्योंकि इस हमारे स्टॉक सिलेक्शन का ये सबसे इंटरेस्टिंग स्टॉक है आज का, क्योंकि देख सकते हो यहाँ पर इसमें 18 ईयर्स का रेंज का ब्रेकआउट देखने को आपके पास मिल रहा है। मंथली टाइम फ्रेम पर आप यहाँ पर टाइम फ्रेम को शिफ्ट करो तो वहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पर 18 साल से ये स्टॉक कंप्लीटली इसी रेंज में ट्रेड कर रहा था। अब ये जो एक्यूमुलेशन जोन आप यहाँ पे देख सकते हो ऑलमोस्ट 120 पॉइंट्स का एक्यूमुलेशन रेंज है, कंप्लीटली 18 साल लंबी यहाँ पर ये रेंज है। देख सकते हो प्रीवियसली मार्केट ने यहाँ से इसको ब्रेकडाउन किया था नीचे के लिए, फिर एक राउंड बॉटम स्ट्रक्चर फॉर्म करके मार्केट दोबारा से अब यहाँ पर बहुत ही स्ट्रॉन्ग एक massive close monthly time frame पे दिया है। तो मंथली टाइम फ्रेम पे क्लोजिंग आज बहुत ही मैसिव इसमें आई है। और अब वीकली टाइम फ्रेम पे शिफ्ट करो तो वहाँ पे आप देख सकते हो इसमें यहाँ पर एक डारस बॉक्स की रेंज बनी। अब आज उस डारस बॉक्स की रेंज का बहुत ही मैसिव ब्रेकआउट हुआ है, बहुत ही मैसिव वॉल्यूम के साथ। ओवरऑल यहाँ पर आप इसके ट्रेंड को देखो तो प्रीवियस ट्रेंड इसका बहुत ही अच्छा बुलिश ट्रेंड है। सारे के सारे लोज आप देख सकते हो अपसाइड के लिए हायर लो स्ट्रक्चर फॉर्म हुए, और जो चैनल है अपसाइड के लिए ये आपके पास हायर हाई एंड हायर लो का चैनल चल रहा है वीकली टाइम फ्रेम पे। और छोटे टाइम फ्रेम पे यहाँ पे देखिए इसमें एक डारास बॉक्स की फॉर्मेशन देखने को मिली है और उस डारास बॉक्स की फॉर्मेशन के बाद यहाँ पर बहुत ही मैसिव आज ब्रेकआउट देखने को इसमें मिल रहा है। तो यहाँ पे एंट्री की बात करें तो आपकी जो एंट्री है 124 के ऊपर इसमें रहेगी with the stop loss of 110, क्योंकि 110 का जो लेवल है ये इसका ऑलमोस्ट एक रीटेस्ट जोन भी है, तो यहाँ पर रीटेस्ट करने के लिए आकर फिर से दोबारा से बाउंस बैक आपको दे सकता है। लेकिन यहाँ पर जो वॉल्यूम है वो इसमें रिकॉर्ड हाई वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। तो आपका यहाँ से जो पहला टारगेट है वो रहेगा 140 का एंड सेकंड टारगेट यहाँ से आपका रहेगा 160 प्लस का आने वाले 2 से 3 मंथ्स के लिए। एक शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक अपने रडार पर रख सकते हो। अब जो हमारा आज का नेक्स्ट स्टॉक है वो है टाटा स्टील। टाटा स्टील आप यहाँ पे देखिए तो बहुत ही मैसिव इसमें एक ब्रेकआउट आज देखने को मिला है। हाईएस्ट एवर इसमें क्लोजिंग हमारे पास इस वीक में यहाँ पर देखने को मिल रही है। ओवरऑल यहाँ पे देखोगे आप बहुत ही मैसिव स्ट्रक्चर के साथ एक असेंडिंग ट्रायंगल की फॉर्मेशन करके इसमें यहाँ पे जो ब्रेकआउट कैंडल फॉर्म करी आज बहुत ही अच्छे। डेली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली यहाँ पे देखो ब्रेकआउट से पहले यहाँ पे रेजिस्टेंस जोन के नियर बाय इसने रेंज में यहाँ पे एक्यूमुलेट किया, दो बार यहाँ से इसमें बाउंस बैक देखने को मिला नीचे के लिए, लेकिन यहाँ पे जो लोस थे सारे के सारे इसमें हायर लोस फॉर्म करके जो कंटिन्यूशन में इसका जो ट्रेंड था बिगर टाइम फ्रेम है वो इसने कंटिन्यू बिल्कुल बुलिश रखा है। जितने भी इसमें पुल बैक्स देखने को मिल रहे हैं सारे के सारे जो पुल बैक्स है वो कंप्लीटली बिल्कुल बहुत ही कम वॉल्यूम के साथ इसमें आए हैं। अब आज यहाँ पे देखिए बिल्कुल जो कैंडल फॉर्म हुई है open is equal to low वाली कैंडल फॉर्म हुई है और बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ वॉल्यूम कंप्लीटली ये ट्रेंड राइज हुआ है, इसके साथ वॉल्यूम भी यहाँ पे राइज हो रहा है which is a good sign for the trend. तो वीकली के हिसाब से यहाँ पे आप देखो तो आपके पास इसमें हाईएस्ट एवर आज क्लोजिंग देखने को मिल रही है। अब इसके बाद इसका इकलौता रेजिस्टेंस जो है हमारे पास वो ऑलमोस्ट अराउंड आपके पास 153 154 की रेंज के नियर बाय है। इसके ब्रेकआउट होते ही यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलमोस्ट हमारे पास इसमें जो 3 साल है उसका रेंज यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिलेगा और एक कंप्लीट एक बहुत ही मैसिव यहाँ पे आपके पास इसमें एक्यूमुलेशन ये बेस है।
रैली से आप देख सकते हो यहाँ पे जो कोविड के बाद इसमें रैली आई थी ऑलमोस्ट यहाँ पर ये 25 से लेकर सीधा 150 के नियर बाय पहुँच गया था। अब उसके बाद कंप्लीटली तीन साल से रेंज बाउंड हुआ है, एक्यूमुलेशन बेस यहाँ पे इसका बना है। तो 154 का जो लेवल है इसको अपने रडार पर आप रखिए। इसके ऊपर अगर ये एक भी बार यहाँ पे क्लोजिंग इसकी मिल गई तो शॉर्ट टाइम आपके पास 180 200 का लेवल आपको इसमें आने वाले पाँच से छः महीनों में फिर ये स्टॉक आपको इजीली दिखा सकता है। यहाँ पर अगर आप मंथली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी देखो तो मंथली के हिसाब से भी आप बहुत ही मैसिव एक रेंज इसमें बन रही है। तो हमारी स्टॉक में जो एंट्री रहेगी वो रहेगी 150 के ऊपर। स्टॉप लॉस हम इसमें प्लेस करेंगे 140 का। टारगेट्स की बात करूं तो 165 एंड 180 प्लस का हम इसमें यहाँ पर टारगेट लेके चलेंगे एक से दो महीनों के लिए। ओनली 154 का स्टॉक इसमें आपको लेवल को रडार पर रखना है, उसके ऊपर आपको मैसिव मूव स्टॉक में देखने को मिल जाएगा। अब जो आज का हमारा थर्ड स्टॉक है वो है डायामाइंस। तो यहाँ पे स्टॉक अब देखिए, ये एक हमारे पास आईपीओ बेस का इसमें ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। तो आज ऑल टाइम हाई की इसमें क्लोजिंग है। सबसे पहले यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से आप इसे देखो तो न्यूली लिस्टेड स्टॉक है। यहाँ पे डबल बॉटम फॉर्म करके एक काफ़ी अच्छी रेंज का इसने ब्रेकआउट आपके पास दिया है। और यहाँ पे सबसे इंटरेस्टिंग है वॉल्यूम। प्रीवियस यहाँ पे जो दो वीक्स थे वहाँ पे दोनों वीक्स में बहुत ही मैसिव बुलिश कैंडल्स फॉर्म हुई है with the great volume here. Daily time frame के अकॉर्डिंगली यहाँ पर आप देखो तो रेंज से पहले इसने ब्रेकआउट से पहले एक रेंज बनाई यहाँ पे ये, फिर उसके बाद बहुत ही स्ट्रांगली एक फ्लैग की फॉर्मेशन का ब्रेकआउट करके ऑल टाइम हाई क्लोजिंग आज यहाँ पर इसने दी है। और यहाँ पर आप वॉल्यूम देखोगे तो रिकॉर्ड है वॉल्यूम इसमें आपको देखने को यहाँ पर मिल रहा है। अब जो क्लोजिंग है कैंडल की वो बहुत अच्छी है और सप्लाई जोन के ऊपर बहुत ही अच्छी क्लोजिंग यहाँ पर इसमें देखने को मिल रही है। अब यहाँ पे देखिए हमेशा प्राइस एक्शन में क्या ध्यान रखना है, ये देखिए आपके पास यहाँ पे जो बुलिश कैंडल फॉर्म हुई थी, इसके बाद यहाँ पे जो बेरिश कैंडल फॉर्म हुई, पहली चीज़ तो लो बिल्कुल भी ब्रेकडाउन नहीं किया, दूसरी चीज़ वॉल्यूम कंप्लीटली कॉन्ट्रैक्टेड वॉल्यूम था। That means कि यहाँ पर जो बायर्स हैं, क्योंकि प्रीवियस ट्रेंड बुलिश है, उसके बाद इतना अच्छा वॉल्यूम आया है। अब जैसे यहाँ पे देखिए इस रेंज का यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है तो बहुत ही मैसिव शार्पली एकदम रैली इसमें स्टॉक में देखने को मिल गई। तो एंट्री की यहाँ पे बात करूँ तो 610 के ऊपर आपकी इसमें एंट्री रहनी चाहिए with the stop loss of 575। Targets की बात करूं 650 एंड 700 प्लस का आपका इसमें टारगेट रहेगा दो से तीन मंथ शॉर्ट टर्म के रडार के लिए, क्योंकि जब भी आईपीओ बेस का जब ब्रेकआउट आपके पास होता है और क्लोजिंग इतनी अच्छी मिलती है तो आने वाले दो से तीन महीनों का आप स्टॉक को अपने रडार पर रखोगे तो काफ़ी अच्छा मूव आपको वो शॉर्ट टर्म में दिखा सकते हैं। अब आज का हमारा जो फोर्थ स्टॉक है वो है हैवल्स। हैवल्स मैंने यहाँ पे इसलिए चूज़ किया है, वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से बहुत ही मैसिव कप एंड हैंडल का इसमें ब्रेकआउट आपके पास है और सबसे इंटरेस्टिंग यहाँ पर है क्लोजिंग, और वीकली में बहुत ही मैसिव क्लोजिंग इसमें आई है और वॉल्यूम भी क्लोजिंग कैंडल का बहुत ही ज़्यादा अच्छा और एक प्रीवियस कैंडल से कंपेयर किया जाए जो यहाँ पे इसका बेस फॉर्म किया है उसमें बहुत ही अच्छा वॉल्यूम है। ये देखिए आपके पास यहाँ पे कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन है, यहाँ पे दो बार सप्लाई जोन से रिजेक्शन देखने को मिली, लेकिन इस वीक में यहाँ पर बहुत ही अच्छी क्लोजिंग के साथ एक काफ़ी अच्छा अप मूव यहाँ पे देखने को आपको इसमें मिल सकता है। अब यहाँ पे highest ever all time high की क्लोजिंग है, प्रीवियस ट्रेंड आपका बुलिश है। लास्ट के जो पाँच वीक्स है वहाँ पर हमारे पास कोई भी बेरिश कैंडल इस स्टॉक में फॉर्म नहीं हुआ है।
डेली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे देखो स्टॉक कर रहा है आपके पास यहाँ पे रीटेस्ट। यहाँ पर ये जो रीटेस्ट कर रहा है उसमें वॉल्यूम बिल्कुल भी नहीं है as compare to the breakout volume. ये जो ब्रेकआउट यहाँ पर आपके पास आया था उसका थोड़ा सा कूल ऑफ यहाँ पे RSI को कर रहा है और यहाँ पे एक्यूमुलेशन होने का मौका यहाँ पे दे रहा है। अब यहाँ पे मेजर सपोर्ट लेवल आपके पास है वो है 1500 का, उससे नीचे स्टॉक जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम है क्योंकि वॉल्यूम बिल्कुल कॉन्ट्रैक्टेड है यहाँ पर। और ये जो बुलिश कैंडल यहाँ पे फॉर्म हुई है इसमें इतना इंटरेस्टिंग वॉल्यूम और जो ब्रेकआउट है वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बायर्स इस टाइम पर एक्यूमुलेट हुए होंगे। अब यहाँ पे मैं एंट्री की बात करूँ, जो आपके पास इसमें यहाँ पे इस कैंडल का हाई पॉइंट है, हम इसके पहले इसमें एंट्री नहीं लेंगे क्योंकि कंफर्मेशन और रीटेस्ट की हमें तभी मिलेगी जब ये जो रीटेस्ट वाली कैंडल है इसमें बाउंस बैक यहाँ पे देखने को मिलेगा अपसाइड के लिए। तो एंट्री स्टॉक में थोड़ी सी ऊपर हमारी रहेगी 1535 के ऊपर। हाँ, स्टॉप लॉस की बात करूँ तो स्टॉप लॉस हम यहाँ पर अपना जस्ट बिलो 1490 में प्लेस करेंगे क्योंकि रीटेस्ट जो लेवल है इसके जस्ट बिलो हम अपना स्टॉप लॉस यहाँ पे रखने वाले हैं। टारगेट्स की बात करूँ तो पहला टारगेट आपका 1600 एंड जो सेकंड टारगेट आपका 1700 का रहना चाहिए शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक में। अब आज का जो हमारा लास्ट स्टॉक है वो है हेरिटेज फूड। तो हेरिटेज फूड मैंने यहाँ पे इसलिए चूज़ किया क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें बहुत ही अच्छा एक रेंज का ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, वो भी डारोस बॉक्स की काफ़ी अच्छी फॉर्मेशन है शॉर्ट टाइम फ्रेम पे। तो उसके बाद प्रीवियसली देखिए बहुत ही मैसिव अप मूव आया, बहुत ही मैसिव अप वॉल्यूम के साथ। फिर यहाँ पे ये रेंज बाउंड हो गया कम्प्लीटली, लेकिन यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे ये बुलिश कैंडल थी इसका लो बिल्कुल भी ब्रेकडाउन नहीं कर पाया मार्केट और कम्प्लीटली इसी रेंज से बार बार इसने स्टॉक ने बाउंस बैक लिया है अपसाइड के लिए। अब जो प्रीवियस ट्रेंड था वहाँ पे भी देखिए सिमेट्रिकल ट्रायंगल का ब्रेकआउट हुआ, बहुत मैसिव वॉल्यूम आया। फिर मार्केट ने दोबारा से पिक करने का ट्राई किया, लेकिन उसके बाद कंप्लीटली पाँच वीक से लास्ट के रेंज बाउंड हुआ है और वॉल्यूम यहाँ पे कंप्लीटली कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, which is a good sign. और यहाँ पर देख सकते हो ये जो बुलिश कैंडल इस वीक में फॉर्म हुई है वहाँ पर एकदम से वॉल्यूम एक्सपेंड हो गया। This shows कि यहाँ पर हमारे पास इसमें एक्यूमुलेशन चल रही थी, ना कि डिस्ट्रीब्यूशन। जब भी आपके पास इस तरीके का पैटर्न देखने को मिलता है तो वहाँ पे देख सकते हो डेली के हिसाब से पहली एक इसमें रिजेक्शन देखने को मिली है, लेकिन रिजेक्शन में वॉल्यूम बिल्कुल भी नहीं है। अगर मार्केट को नीचे जाना होता तो पहली चीज़ देखिए ये जो कैंडल है इसके फर्दर नेक्स्ट कैंडल इसके नीचे क्लोज होती। That means कि यहाँ पे जो रेंज यहाँ पे इसमें बन रही है वो काफ़ी अच्छी एक एक्यूमुलेशन वाली रेंज है। एंट्री की मैं बात करूँ तो 350 के ऊपर आपकी स्टॉक में एंट्री रहेगी। स्टॉप लॉस हम प्लेस करेंगे डे लो का, यानी कि 335 का। तो टारगेट्स की बात करूँ आपका इसमें पहला टारगेट रहेगा 365 और सेकंड टारगेट आपका इसमें रहेगा 380 प्लस का। सो आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। As always thank you for watching.